नमस्कार दोस्तों दोस्तों कंटोला एक सब्ज़ी है जो कि आमतौर पर मानसून के मौसम में भारतीय बाज़ारों में देखी जाती है और इसमें कई स्वास्थ्य लाभ होते हैं। कंटोला का वानस्पतिक नाम है मोमोर्डिका चरंशिया, जो कि कुकुरबिटेसी प्रजाति का एक पौधा है। अंग्रेजी में इसे स्पाइनी गर्ड या टिजल गर्ड कहा जाता है और कंटोला देखने में करेले के समान होता है, लेकिन ये साइज़ में करेले से छोटा होता है और इसकी बेल धीरे धीरे बढ़ती है। तो दोस्तों बात की जाए कंटोला के फ़ायदों के बारे में, तो दोस्तों ये पचाने में हल्का होता है और इसे विभिन्न स्वास्थ्य समस्याओं के इलाज के लिए दवा के रूप में उपयोग किया जाता है। इसमें विभिन्न रासायनिक यौगिक होते हैं जो कि मानव शरीर के लिए फ़ायदेमंद होते हैं। कंटोला कैलोरी में कम होता है क्योंकि प्रति 100 ग्राम में केवल 17 कैलोरी होती है और ये फाइबर, खनिज, विटामिन और एंटीऑक्सीडेंट जैसे विभिन्न पोषक तत्वों से भरा हुआ है। तो इसके लाभों की बात की जाए दोस्तों, तो कंटोला प्रेगनेंसी में उपयोगी है। गर्भावस्था के दौरान कई महत्वपूर्ण स्थितियां पैदा हो सकती है और उनमें से एक समस्या है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स। कंटोला की ताज़ा हरी फली फॉलेट का अच्छा स्रोत है जो कि कोशिकाओं के विकास और प्रजनन के लिए आवश्यक होता है। यदि गर्भवती महिलाएं गर्भावस्था के दौरान अपने भोजन में कंटोला को शामिल करती है तो ये न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट्स होने की संभावना कम हो जाती है। साथ ही साथ दोस्तों कंटोला जो है ये कैंसर जैसी समस्याओं में भी गुणकारी है। कैंसर के कारणों में से एक है हमारे शरीर में अत्यधिक विषाक्त मुक्त कणों की मौजूदगी होना। कंटोला की ताज़ी हरी फली विटामिन सी का स्रोत होती है जो कि स्वयं में एक बहुत ही अच्छी प्राकृतिक एंटीऑक्सीडेंट होती है। कैंसर की संभावना को कम करने के लिए विटामिन सी हमारे शरीर से अधिक विषैले मुक्त कणों को बेअसर करता है। साथ ही साथ दोस्तों कंटोला त्वचा के लिए भी फायदेमंद है। कंटोला में beta carotene, alpha carotene, lutein और ज़ेक्सैंथिन जैसे फ्लेवोनॉइड्स पाए जाते हैं और ये सभी यौगिक आपकी बढ़ती उम्र के लक्षणों को कम करने में मदद करता है और ये आपकी त्वचा को स्वस्थ रखने में आपकी सहायता करता है। इसके अलावा ये विभिन्न प्रकार के त्वचा रोगों से भी शरीर को स्वस्थ रखता है। साथ ही साथ दोस्तों ये आंखों की दृष्टि में सुधार लाने में फ़ायदेमंद है। इसमें विटामिन ए भी पाया जाता है जो कि अच्छी दृष्टि के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। आप अपनी दृष्टि में सुधार करने के लिए इसे अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं और इसका सेवन आपकी आंखों के साथ साथ आपके शरीर के लिए भी लाभकारी होता है। साथ ही साथ दोस्तों ये बुखार को ठीक करने में लाभकारी है। कुछ मिनटों के लिए पानी में कंटोला बेल के पत्ते उबालें और कंटोला के बेल के पानी में एक टीस्पून कच्चा शहद मिलाएं और इसका सेवन करें। वायरल बुखार के इलाज के लिए आप इस मिश्रण को पी सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये बवासीर से राहत दिलाने में भी फ़ायदेमंद है। बवासीर की बीमारी में आप बवासीर से राहत पाने के लिए औषधि के रूप में कंटोला का उपयोग कर सकते हैं। कंटोला का पाउडर तैयार करें और बवासीर का इलाज करने के लिए एक दिन में दो बार पाँच ग्राम कंटोला पाउडर और पाँच ग्राम चीनी को मिक्स करके लें।
साथ ही साथ दोस्तों, कंटोला जो है ये खांसी में भी लाभकारी है। खांसी एक आम समस्या है जो कि अचानक बदली जलवायु और वायरस और बैक्टीरिया के कारण बच्चों और वयस्कों में देखी जाती है। यदि आप खांसी से पीड़ित हैं तो आप खांसी को नियंत्रित करने के लिए पानी के साथ एक दिन में तीन बार तीन ग्राम कंटोला पाउडर ले सकते हैं। कोहरे और वायु प्रदूषण के कारण श्वास लेने की समस्या तेज़ी से बढ़ रही है तो श्वास की समस्याओं का इलाज करने के लिए आप इसका सेवन कर सकते हैं। 250 से 500 मिलीग्राम कंटोला रूट पाउडर को एक चम्मच अदरक का रस और एक बड़ा चम्मच शहद मिलाकर सेवन करें और इसे किसी भी तरह की श्वास लेने की समस्या में तुरंत राहत मिलती है। साथ ही साथ दोस्तों, ये किडनी स्टोन के लिए भी फ़ायदेमंद है। यदि कोई व्यक्ति गुर्दे की पथरी से पीड़ित है तो वो कंटोला का उपयोग करके गुर्दे की पथरी से राहत पा सकते हैं। एक गिलास दूध या पानी में 10 ग्राम कंटोला पाउडर मिलाएं और गुर्दे और मूत्राशय की पथरी को निकालने के लिए रोज़ाना पिएं। साथ ही साथ दोस्तों, ये आपके पाचन को बेहतर बनाता है। इसमें फाइबर होते हैं जो कि पाचन को उत्तेजित करने में मदद करते हैं। ये अपच और कब्ज़ की समस्या का इलाज करने में मदद करता है और इसीलिए अगर आप अपना पाचन बेहतर रखना चाहते हैं तो कंटोला का सेवन शुरू कर दें। और साथ ही साथ दोस्तों, ये हाइपर हाइड्रोसिस से राहत पाने के लिए भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आपको अधिक पसीना आने की समस्या से शर्म महसूस हो रहा है तो आप हाइपर हाइड्रोसिस से राहत पाने के लिए कंटोला का उपयोग कर सकते हैं। कंटोला पाउडर के साथ स्नान करें, इसे प्राकृतिक स्क्रब के रूप में प्रयोग करें और इससे अतिरिक्त खराब गंध और पसीना आना भी कम हो जाएगा। इसके अलावा इससे आपको चिकनी त्वचा भी मिल जाएगी। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि कंटोला के नुकसान क्या होते हैं। तो दोस्तों, कंटोला आपके पाचन तंत्र को ख़राब कर सकता है, खासकर यदि आप बहुत अधिक मात्रा में कंटोला रस का सेवन करते हैं। इससे आपको पेट दर्द या दस्त का अनुभव हो सकता है और अगर दस्त या पेट दर्द दो से तीन दिनों तक लगातार रहता है तो अपने डॉक्टर से परामर्श करें। इसका प्रभाव रक्त शर्करा के स्तर को कम कर देता है, जो अनियंत्रित मधुमेह वाले लोगों के लिए संभावित रूप से फायदेमंद हो सकता है, लेकिन जो लोग निम्न रक्त शर्करा के स्तर की समस्या से ग्रस्त हैं उनके लिए इसका सेवन अच्छा नहीं है। प्रेगनेंसी या स्तनपान के दौरान इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से बात करें। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये वीडियो और जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को कर लें सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.